Hello friends, welcome back to my channel Amriti fashion villa. आज की वीडियो में हम laddu gopal जी के लिए ड्रेस बनाएंगे। ये हमने एकदम छोटे साइज़ के कान्हा जी के लिए बनाई है, बहुत ही छोटे, जिन्हें हम डबल ज़ीरो कहते हैं। वो ज़ीरो साइज़ से भी थोड़े छोटे होते हैं कान्हा जी। तो ये पोशाक आप ज़ीरो साइज़ को भी पहना सकते हैं और डबल ज़ीरो साइज़ को भी पहना सकते हैं। हमने इसे बिना सिलाई मशीन के बनाया है और बिना बुकरम के सिर्फ सुई धागे का यूज़ करके बनाया है। हमने यहाँ पे सिर्फ दो चीज़ों का यूज़ किया है। एक तो हमने ये नेट का फैब्रिक यूज़ किया है और साथ में हमने ये एक रेड कलर में लेस यूज़ की है। नेट के फैब्रिक की जगह आप कोई भी फैब्रिक ले सकते हैं, कॉटन में अस्तर का फैब्रिक ले सकते हैं और कोई भी कॉटन का फैब्रिक ले सकते हैं, नेट का फैब्रिक ले सकते हैं, जॉर्जेट ले सकते हैं, जो आपके पास अवेलेबल आप ले सकते हैं। और ये लेस भी आप कोई भी पतली सी ले लें। आप पाँच से दस मिनट में ये ड्रेस बना के तैयार कर लेंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले गाइस, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन पर प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर लें, जिससे मेरे आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और अगर आपने अभी तक मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया है तो मुझे वहाँ पे भी फॉलो करिए। मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है amritifashionvilla फिफ्टी, या फिर लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं और बनाते हैं गोपाल जी के लिए ये ब्यूटीफुल सी summer dress. ये देखिए, सबसे पहले हमने यहाँ पे ये नेट का फैब्रिक लिया है पीच कलर में। इसकी लंबाई यहाँ पे हमने रखी है देखिए सत्रह इंच, और चौड़ाई मैं आपको मेज़र करके दिखा दूँ तो चौड़ाई है इसकी साढ़े तीन इंच। हम क्या करेंगे, इसे ऐसे डबल करेंगे और हमने यहाँ पर रेड कलर में ये लेस ली हुई है, कॉटन की लेस है एकदम पतली सी। तो इसकी ये जो फोल्डेड साइड है इधर, ये देखिए ये साइड हमारी लॉक है, ये दो आएगी यहाँ पे खुली हुई। तो इधर ही हम ये लेस रख के और सिलेंगे। ये देखिए हम सुई धागे की हेल्प से बनाने वाले हैं। तो मैंने सुई में धागा डाल लिया है, यहाँ पे ऐसे करके हम इसे सिलेंगे, छोटी छोटी सिलाई लगा के। बहुत ही आसान और सिंपल तरीके से हम बनाएंगे गोपाल जी की पोशाक। ये देखिए ऐसे करके, ये देखिए यहाँ पे ये अटैच हो गई। ये साइड हमारी लॉक है, खुली नहीं है। अब हम क्या करेंगे, ऐसे ही करके यहाँ से यहाँ तक लगाना है। तो चलिए हम जल्दी जल्दी से लगा लेते हैं।
ये देखिए हमने यहाँ पे सिलने के बाद यहाँ से नॉट लगा दी है। अभी हम धागे को कट कर लेंगे और अपनी सुई में हम पीच कलर का धागा डाल लेंगे। चलिए डाल लेते हैं, फिर आगे आपको दिखाएंगे क्या करना है। ये देखिए हमने यहाँ पे ये लेस अटैच कर ली है। आप कोई भी लेस ले सकते हैं, पतली सी जो भी आपके पास लेस हो लगा लें। अब हम ये ऊपर की कमर बनाएंगे तो ये हमारी साइड लॉक है, हमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। यहाँ पे देखिए ऐसे हमें सिलाई लगानी है, छोटी छोटी, पूरा एकदम यहाँ से लेके एंड तक। तो चलिए हम जल्दी जल्दी से लगा लेते हैं। ये देखिए हमने यहाँ पे इसे सिलाई लगा दी है। सिलाई लगाने के बाद आप क्या करें, एक बार अपने कान्हा जी की कमर से इसे ऐसे मेज़र कर लें, जितनी दूर में आ रही हो इसकी ऐसे ये लंबाई उतना ही कर लें। मैं यहाँ पे आपको इंच टेप से मेज़र करके बता दे रही हूँ कि यहाँ पे मैं कितना रख रही हूँ, आप इतना भी रख सकते हैं, बट अगर आप मेज़र करते हैं तो वो एकदम परफेक्ट नाप आएगी आपके गोपाल जी की। ये देखिए ये अगर हम इंच टेप से मेज़र करते हैं तो ये डेढ़ इंच हमने रखी है यहाँ पे, डेढ़ इंच उनको सही आएगी साइज़। हम यहाँ से नॉट लगा देंगे जिससे ये हमारा डेढ़ इंच पे ही टिका रहे। ये देखिए ऐसे करके एकदम सिंपल और आसान सी ड्रेस मैं आपको बता रही हूँ बनाना, बहुत ही इजी। ये देखिए हमने यहाँ पे नॉट लगा दी, ये हमारे नीचे की घेर कंप्लीट हो गई है। आप एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा गोपाल जी को, गर्मियों के लिए बहुत ही कंफर्टेबल है और आप आसानी से बनाएंगे। चलिए अब हम चोली बना लेते हैं और रह जाएगी ये डोरी इसकी जिससे हम बांध सकें इसे। तो चोली के लिए हम लेस से ही बनाएंगे। ये देखिए हमने यहाँ पे अपनी लेस ले ली है। अब इसमें से हम पाँच इंच लंबी लेस कट करेंगे। ये देखिए ये हमने पाँच इंच लंबी लेस कट कर ली और कट करने के बाद हम इसे दो पीस में डिवाइड करेंगे। दोनों साइड की हमारी चोली बनेगी इतने में ही। ये एकदम डबल ज़ीरो साइज़ की है, ज़ीरो साइज़ से भी छोटे कान्हा जी की। ये देखिए ये हो गई। अब क्या करना है, इसे यहाँ पे ऐसे रख के हमें सिल देना है। दोनों को इकट्ठा एक दूसरे के ऊपर रख के हम सिलेंगे। तो मैंने नॉट लगा दिया, यहाँ पे हम सिल देते हैं इसे ऐसे करके। एकदम सिंपल और आसान सा तरीका है, आप घर बैठे बना सकते हैं। अगर आपके पास नेट का नहीं फैब्रिक है तो आप कॉटन में अस्तर का फैब्रिक ले सकते हैं, कॉटन का फैब्रिक ले सकते हैं, कोई भी फैब्रिक ले सकते हैं। बस आप अगर डबल करके बनाएंगे तो इजी रहेगा क्योंकि कमर पे फिनिशिंग आ जाएगी। ये देखिए हमने यहाँ पे इसे सिल दिया। अब हम क्या करेंगे, यहाँ इसे अपने घेर पे अटैच कर लेंगे। ये देखिए यहाँ एकदम सेंटर में हम इसे लगाएंगे तो उल्टा कर लेते हैं और पीछे की साइड से हम इसे अटैच कर लेंगे सुई धागे की हेल्प से। एकदम सिंपल और आसान सा तरीका है और बहुत टाइम नहीं लगेगा, आप पाँच मिनट में बना लेंगे।
ये देखिए। और अगर आप अपने गोपाल जी के लिए हैवी पोशाक बनाना चाहते हैं तो सेम इसी तरीके से बनाएं। बस आप जो लेस यूज़ कर रहे हैं थोड़ी सी जरकन की लेस ले आ लें पतले में ही, तो हैवी लगने लगेगी पोशाक। और आप चाहें तो जन्माष्टमी में भी बना सकते हैं, क्योंकि बहुत छोटे साइज़ में हैवी पोशाक मिलना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। और वैसे भी इस टाइम कोरोना का टाइम चल रहा है, लॉकडाउन चल रहा है हर जगह। ये देखिए, ये हमने इसे यहाँ पे अटैच करके कट कर दिया। ये एक साइड से ऐसे कंधे पे आएगी, ये दूसरे साइड से आएगी। और अब हम यहाँ लगाएंगे डोरी। तो चलिए हम डोरी ले लेते हैं। ये देखिए, हमने यहाँ पे रेड कलर में डोरी ले ली है। अब ये जो हमारी कमर है इस पे हम डोरी लगाएंगे। तो यहाँ से लगाना शुरू करेंगे, ऐसे करके डोरी को हमें सिल लेना है। ये देखिए, हम सिलते हुए एंड तक आ गए हैं। अब यहाँ पे हम नॉट लगा के कट कर देंगे। बस हमारी ड्रेस बन के रेडी हो गई है। देखिए आप कैसे पहनाएं, ये एक कंधे से लेते हैं और ये दूसरे कंधे से पीछे आ जाएगी। पीछे आने के बाद ये जो हमारी डोरी है इसे हम यहाँ से देखिए ऐसे करके इस साइड ले आएंगे और इधर वाली डोरी हम यहाँ से ऐसे करके इस साइड ले आएंगे और फिर हम पीछे बांध देंगे। बहुत अच्छी फिनिशिंग आएगी गाइस, बहुत ही अच्छी। आप चाहें तो देखिए ये जो कमर है डायरेक्ट ऐसे भी करके बांध सकते हैं, ऐसे करके पीछे बांध दें, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो ये देखिए ब्यूटीफुल सी ड्रेस हमारी रेडी हो गई है। ये मेरे हथेली पे आराम से आ जा रही है। सो फ्रेंड्स, आशा करती हूँ कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन पर प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर लें, जिससे मेरे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। सो फ्रेंड्स, अब मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हरे कृष्णा, राधे राधे।